नाजरीन last week the Weeknd Madonna और कार्डी बी ने एक सॉन्ग रिलीज किया। सॉन्ग का नाम है पॉपुलर यानी शोहरत। इस सॉन्ग के अंदर Weekend एक्सपोज कर रहा है Madonna को कि किस तरह Madonna को शोहरत मिली, शोहरत के लिए Madonna ने क्या क्या किया और शोहरत पाने के लिए Madonna क्या क्या कर सकती है। बल्कि यह कहना गलत नहीं होगा कि Weekend Madonna और Playboi Carti खुद ही आपस में एक दूसरे को एक्सपोज कर रहे हैं और न्यू आर्टिस्ट की माइंड प्रोग्रामिंग कर रहे हैं कि अगर न्यू आर्टिस्ट को शोहरत चाहिए तो उनको ये सब फिल्थ करना ही होगा। सिम्पसन कार्टून में भी ये सब शैतान के पुजारी खुद ही फ्यूचर में करने वाले वाकियात को एक्सपोज करते हैं। खुद को एक्सपोज करना थोड़ा सा इन शैतान के पुजारियों की एक ट्रिक है ताकि नए आने वाले आर्टिस्ट की माइंड प्रोग्रामिंग पहले से ही की जा सके। Weekend, Playboi Carti और Madonna ये सब इल्लुमिनाटी का पार्ट है। I have to make a separate video to establish this fact that Madonna, Playboi Carti and the Weeknd is the part of Illuminati. आज का टॉपिक इनका सॉन्ग पॉपुलर है तो आज इसी टॉपिक पर स्टिक रहते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सॉन्ग के लिरिक्स के साथ। Madonna स्टार्ट करती है सॉन्ग और उसके लिरिक्स इतने अलग हैं कि आप उनको सुनकर चौंक जाएंगे। लिरिक्स हैं I have seen the devil in the dawn in the sunset every place every face, यानी मैंने शैतान को देखा है सुबह में, शाम में, हर जगह और हर सूरत में। हर सूरत में ये शैतान को कैसे देख सकती है ये मेरी समझ में नहीं आया। अब ये इबलीस शैतान को बहुत सारी सूरतों में देखने की बात कर रही है या बहुत सारे शैतानों को अलग-अलग सूरत में देखने की बात कर रही है, ये तो ये ही जाने। लेकिन मेरी नज़र में मैंने बहुत सारे सॉन्ग को एनालाइज किया है, लेकिन मुझे कभी भी कोई ऐसा सॉन्ग नहीं मिला जिसके अंदर शुरुआती लिरिक्स में ही डेविल को देखने की बात की गई हो। Weekend जो कि पॉप स्टार है, Weekend जो कि पॉप स्टार है वो सॉन्ग में आगे गाता है, उसके लिरिक्स देखते हैं। वो ऑडियंस से कहता है तुमने देखा इस झूठी औरत को यानी Madonna को, इसकी पूरी लाइफ ही झूठ से भरी हुई है। ये खुद ही पेपरार्जी को बुलाती है और फिर एक्टिंग करती है जैसे पेपरार्जी ने इसको जबरदस्ती पकड़ लिया हो। पेपरार्जी यानी मीडिया। और दिखाती तो ऐसा है जैसे इसे लाइमलाइट चाहिए ही नहीं। यानी Weekend कह रहा है कि Madonna खुद ही पेपरार्जी को इन्फॉर्म करती है किसी इवेंट से पहले, यानी जिम जाने से पहले, सलून जाने से पहले या फिर एयरपोर्ट पर कोई भी ऐसे इवेंट पे खुद ही पहले पेपरार्जी को बताते हैं कि हम यहाँ पर आने वाले हैं। और जब पेपरार्जी यानी मीडिया इनके फोटोशूट वगैरह करते हैं तो ये चौंकने का दिखावा करते हैं। आगे के लिरिक्स थोड़े ट्रिकी हैं क्योंकि 33 साल का Weekend 64 साल की Madonna को रोस्ट नहीं कर सकता। Weekend ने सक्सेस अब देखी है जबकि Madonna तब से फेमस है जब Weekend पैदा भी नहीं हुआ था। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं कि आगे के लिरिक्स थोड़े ट्रिकी हैं, ये आपको आगे पता चल जाएगा।
अब जरा आगे के लिरिक्स देखते हैं। आगे Weekend गाता है, मैं जानता हूं इसको क्या चाहिए, ये शोहरत की भूखी है, इसको जरा सा शोहरत का टेस्ट क्या दे दिया, ये तो पीछे ही पड़ गई। अब आप समझे कि 33 साल का Weekend 64 साल की Madonna को तो शोहरत दे ही नहीं सकता, तो फिर ये क्यों कह रहा है कि ये शोहरत की भूखी है, इसको जरा सा शोहरत का टेस्ट दे दिया तो ये पीछे ही पड़ गई, क्योंकि Madonna को तो सक्सेस Weekend के पैदा होने से पहले ही मिल गई थी। इसीलिए इसका मतलब ये निकलता है कि Weekend ये गाना शैतान के बिहाफ पर Madonna को एक्सपोज करने के लिए गा रहा है। आगे Weekend कहता है कि शोहरत का नशा इसकी रगों में डाल दिया, इसीलिए ये हर रात आसमान से दुआ करती है कि ये हमेशा लाइमलाइट में रहे, चाहे इसकी रूह ही क्यों ना ले ली जाए। गाइस इंटरेस्टिंग है ना इनका म्यूजिक। मेरी समझ में नहीं आता कि लोग इनके म्यूजिक को सुनते ही क्यों हैं, बल्कि इसको म्यूजिक कहना भी गलत होगा। खैर आगे बात करते हैं, कोरस के बारे में बात करते हैं। सॉन्ग का नाम है पॉपुलर। सो कोरस में Weekend खुलकर बताता है कि किस तरह Madonna को पॉपुलैरिटी हासिल हुई। Weekend गाता है, begging on her knees to be popular, that's her dream to be popular, kill anyone to be popular, sell her soul to be popular, just to be popular, everybody scream cause she is popular, she is mainstream cause she is popular, never be free cause she is popular. यानी इसका तर्जुमा अगर मैं करूं तो Madonna ने घुटने पे बैठकर भीख मांगी शोहरत के लिए, यही उसका ख्वाब था शोहरत के लिए, किसी को भी मार देगी शोहरत के लिए, अपनी रूह भी बेच देगी शोहरत के लिए। हर कोई Madonna को चाहता है क्योंकि उसके पास शोहरत है, वो न्यूज़ में छाई हुई है क्योंकि उसके पास शोहरत है, वो कभी भी आज़ाद नहीं होगी क्योंकि उसके पास शोहरत है। मैंने हॉलीवुड बॉलीवुड के सॉन्ग को काफ़ी एनालाइज किया है, लेकिन लिरिकली एक सॉन्ग इतना ज़्यादा एक्सपोजिव होगा ऐसा मेरी नज़र में पहली बार आया है। Weekend और Madonna पूरा तरीका बता रहे हैं शोहरत हासिल करने का। घुटने पर बैठकर शैतान से भीख मांगनी पड़ेगी, किसी को भी मारना पड़ेगा, रूह शैतान को बेचनी पड़ेगी पॉपुलर होने के लिए। ऐसा नहीं है कि ये सॉन्ग कोई इत्तफाक है, बल्कि सोच समझ के कैलकुलेटिवली इस सॉन्ग को बनाया गया है ताकि न्यू आर्टिस्ट यानी नए नए आने वाले जो म्यूजिक आर्टिस्ट हैं उनकी माइंड प्रोग्रामिंग ऑलरेडी हो जाए इनके फिल्थी रिचुअल्स को करने के लिए। गाइस जब हम किसी सॉन्ग को सुनते हैं तो उसके लिरिक्स हमारे अंदर कुछ एहसासात क्रिएट करते हैं। ये मेरी समझ से बाहर है कि पूरी वेस्टर्न सोसाइटी जब इस टाइप के सॉन्ग को सुनती होगी या गुनगुनाती होगी तो उनके अंदर कौन से इमोशन जनरेट होते होंगे। I mean how can someone enjoy While talking about to sell your soul, degradation of your body and the corruption of your mind. How can people rhyme these kind of song? अब ऐसा नहीं है कि ये सब फिल्थ सिर्फ वेस्टर्न म्यूजिक में हो रहा है, यानी खुल्लम खुल्ला नापाक हरकतों को ग्लोरीफाई करना, ये सब इंडिया में भी हो रहा है। नेहा कक्कड़ का नया सॉन्ग आया है जिसका नाम है बैलेंसियागा। बैलेंसियागा का मतलब होता है बाल इज गॉड। बाल एक शैतान का नाम है और कुरान में भी इसका जिक्र मिलता है। Balenciaga means Baal is God.
If we search up B A A L, we get King Baal, who in the Bible, if you sacrificed your firstborn child to him, you would get riches in return, as stated in Jeremiah 19:5.
Kim Kardashian wore the tape as an outfit. It was spelled correctly, but it looks like she's no stranger to the word ball.
She goes Balenciaga. Ball. Balenciaga. I'm a baller.
यानी वेस्टर्न म्यूजिक में गंदगी यानी फिल्थ हाई लेवल पर है। जो गंदगी और फिल्थ वेस्टर्न म्यूजिक में हाई लेवल पर है, अपने पीक पर है, उसकी शुरुआत, उसी गंदगी की शुरुआत इंडियन म्यूजिक के अंदर 10 साल पहले हिप हॉप इंडस्ट्री के जरिए रखी जा चुकी है। इसीलिए हमें जरूरत है कि हम पर्दे पर नजर आने वाली लाइमलाइट से ज्यादा पर्दे के पीछे की हकीकत को देखें। इसीलिए HAQ v/s BAATIL Channel आपको बातिल को डिकोड करके बताता है ताकि हक पूरा पूरा नुमाया हो जाए। आज की वीडियो को हम यहीं पर खत्म करते हैं, इस उम्मीद के साथ कि आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो उन तक पहुंचाओ जिन तक ये वीडियो नहीं पहुंची, यानी वीडियो को शेयर करें और बने रहें हमारे साथ इस सफर में, क्योंकि सफर हमारा है, फतेह अल्लाह की है।